खय को है है केसे लृः मेरा नुकसान ना वू हमारा loss ना हो और हमें कौन सा program join करना चाहिए कौन सा नहीं करना चाहिए सबसे पहला स्वाल जो मुझे लोग पूछते हैं वो यह पूछते हैं कि मैं online में काम करना चाहता हूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ तो दोस्तों online में बहुत कुछ है करने के लिए जैसे matrix program है mining programs है forex programs है helping programs है और अगर आप free में join करना चाहते हो free में earn करना चाहते हो तो ptc programs है capture typings है word pad typings है service programs है आप कुछ भी कर सकते हो लेकिन जो मुझे सबसे अच्छा लगता है मुझे लगता है revshare तो इसलिए मेरा पूरा ज्यादा focus revshare पर ही रहता है ठीक है दोस्तो revshare असल में होता क्या है एक advertisement company होती है जो हमें अपनी advertising service provide करती है जो हमें buy करनी होती है और बदले में हमें कुछ banner credits मिलते हैं या फिर text add credits मिलते हैं वो हम अपनी किसी दूसरी site को promote करने के लिए उसको use कर सकते हैं और इसमें से हमें जो earning होनी होती है वो दोस्तो granted नहीं होती है वो एक तरह का bonus होता है जो हमें इनकी service buy करते हैं उसके लिए हमें company अपना revenue distribute करती है कोई भी revshare site है उसका admin जितनी भी उस site पर sale होती है उसका 5-10% अपने पास रखता है बाकि 90-95% members को distribute कर देता है तो वहीं हमारी additional income होती है दोस्तो ठीक है दोस्तो तो अब मैं आपको बताता हूँ कि हम revshare site पर कैसे काम कर सकते हैं सबसे पहले दोस्तो site पर एक investor आता है investor मैं भी हो सकता हूँ जो paid member है वो समझी investor है दीक है investor क्या करता है कुछ money revshare में डालता है revshare site में अपने से खुद money डालता है money डालने के लिए आप बाप पुछेंगे कि मैं money कैसे डाल सकता हूँ money डालने के लिए दोस्तो आपके पास एक payment processor होना जरूरी है payment processor आपका कोई भी हो सकता है payza हो सकता है, bitcoin हो सकता है perfect money हो सकता है, payar हो सकता है solid trust pay हो सकता है और भी बहुत सारे payment processors हैं जिनसे हम rev share में payment कर सकते हैं लेकिन जो सबसे famous और number one पर है वो है this time payza तो मैं चाहूँगा कि आप payza से ही invest करेगे और दूसरे number पर है bitcoin आप चाहें तो bitcoin से भी payment कर सकते हैं bitcoin के लिए आप coinpayments.com जोइन कर लीजिए तो payza या फिर coin payments जोइन करने के लिए आपके पास email ID होना ज़रूरी है सबसे पहले मैं चाहूँगा आप अपनी email ID जी mail पर बना लीजिए और उस तो जब आपने अपना payment processor में account बना लिया तो उसके बाद आपने rapture site में funds add करने हैं ठीक है investor आप हो चाहें मैं हो चाहें कोई और हो कोई भी member हो सकता है वो investor कर लाता है तो investor क्या करता है money rapture site में add करता है ठीक है हमें कुछ banner credits मिलते है वो banner हम अपनी other site को promote करने के लिए यूज़ करते है ठीक है दोस्तो ये तो हो गए एक chapter अब दूसरा chapter है हमें earning कैसे होगी दोस्तो जो इसकी earning है जो हमें जो revenue दिया जाता है वो हमारी additional income होती है non guaranteed होती है उसकी कोई guarantee नहीं है देता है जो हमें revenue दिय जाता है दूस्तो हर site का अलग plan होता है कोई हमें 120% earning देता है कोई 110% देता है कोई 105% देता है कोई 1.500% देता है कोई 200% भी देता है यह हमारी ad pack के ऊपर हमें earning मिलती है ठीक हम जितने भी ad pack हमारे पास ज़्यादा होंगे उतनी ज़्यादा हमें अर्णिंग होगी है और जितने हमारे पास कम एड़ पैक होंगे उतनी हमें कम अर्णिंग होगी जो ROI और कोई कमपनी 120% ROI दे रही है तो वो 120% ही अर्णिंग हमें देगी daily percentage उसकी कुछ भी हो सकती है 2% भी हो सकती है 5% भी हो सकती है 3% भी हो सकती है 12% भी हो सकती है 24% भी हो सकती है 40% भी हो सकती है कुछ भी हो सकती है ठीक है यह long term जो फिर short term site के ओपर depend करता है ठीक है दोस्तो जब हमने ad pack buy कर लिए तो उसके बाद हमारा काम क्या रहता है हमने compounding करनी होती है plus daily ads उसकी watch करनी होती है compounding क्या होता दोस्तो जो हमें daily की earning होगी चाहे 2%, 4%, 5% कुछ भी हो सकती है जो भी हमें daily की earning होगी वो हमें दुबारा से site में लगाते जाना है दुबारा से उसके ad pack buy करते जाना है तो जैसे जैसे हम ad pack buy करते जाएंगे हमारी earning बढ़ती जाएजी माल लिजे हमने 200 dollar लगाया हमें company 2% daily का दे रही है तो अगले दिन हमारी earning जोगी 4 dollar होगी तो हम 4 dollar भी site में ad pack buy कर देते हैं अगले दिन हमें 204 के उपर 2% मिलेगा ठीक है दोस्तो इस तरह से compounding करनी है आपको compounding के लिए strategy बनानी होती है strategy आपको long term के हिसाब से जाए फिर short term के हिसाब से अलग-अलग बनानी होती है अगर कोई site long term है तो उसमें आपको compounding कम से कम एक मीना करनी होगी ठीक है दोस्तो उसके बाद next step हमारा आता है हमने seed money आउट करनी होती है seed money वो होती है दोस्तो जो आपने खुद से लगाई होती है जानी है आपने 200 dollar लगया और 400 dollar खुद से लगया वो आपकी seed money होती है जब आपने compounding कर ली उसके बाद आपने अपनी seed money आउट करनी है आपने उतनी जएर withdrawal मारते रहना है जब तक आपकी seed money आउट ना हो जाए आपकी seed money बाहर ना आ जाए तब तक आपने withdrawal मारते रहना है अगर किसी site में reperchase rule है वो कुछ भी हो सकता है 50%, 40%, 30% कुछ भी reperchase हो सकता है तो compounding करने के बाद आपने सिर्फ reperchase से buy करते जाना है और earning balance जाए फिर cash balance जो भी होगा वो आपने निकालते जाना उसका withdrawal मारते जाना है जब आप एक बाद आपकी seed money बाहर आगई तो आपका risk खत्म हो जाता है उसके बाद आपने फिर से compounding करनी है फिर से कुछ दिनों के लिए आपने compounding करनी है जब आप कुछ दिनों के लिए compounding करेंगे अगर short term है तो वो आप जादा से जादा 10 दिन उसको compounding किजिए अगर long term है तो उसको आप 20-25 दिन जाए एक मीना उसको दुबारा से compounding कीजिए ठीक है आपका account एक बार build up हो जाएगा एक बार strong हो जाएगा उसके बार आपने फिर profit इना start करना है get profit आपने करना है उसके बार जो भी आपका बचेगा site में चाहिए वो repurchase में हो चाहिए वो cash balance में हो चाहिए आपके add back हो वो सब कुछ आपका profit होगा क्योंकि आप seed money out कर चुके हो तो अब site में total आपका profit बचा है ठीक है तो वो आप profit आपने हमेशा लेते रहना है हर week उसको repeat करना है आप 5 दिन उसको build up की दिये 2 दिन निकालिये जहां फिर 4 दिन build up की दिये 3 दिन निकालिये ऐसे करके आपने हर week दे profit लेते रहना है जब तक site चलेगी तब तक आपको profit मिलता रहेगा कुछ लोग मुझे सवाल करते हैं कि अगर मैं इस site में 100 dollar लगाता हूँ तो मैं कितना निकाल पाऊंगा अगर इसमें मैं 50 dollar लगाता हूँ तो मैं कितना निकाल पाऊंगा दोस्तों ये सवाल बिलकुल गलत है क्योंकि इस line में इस सवाल का कोई मतलब नहीं है क्योंकि जितनी देर site पर traffic रहेगा जितनी देर site की sale होती रहेगी तब तक आपकी earning होती रहेगी ये नहीं है कि आपने 100 dollar लगाया और आप 120 ही निकाल पाएंगे या फिर 110 ही निकाल पाएंगे या फिर 200 ही निकाल पाएंगे ऐसा कुछ नहीं है जब एक बार आपने compounding कर ली उसके बार आपने seed money निकाल ली और उसके बाद आप जितनी देर site चलती रहेगी उतनी देर आपको profit मिलता रहेगा profit आपका 10% भी हो सकता है profit आपका 50% भी हो सकता है 100% भी हो सकता है 1000% भी हो सकता है ये site के चलने के उपर depend करता है कि site कितनी देर चलती है क्योंकि जितनी जर भी site चलेगी तब तक आपको profit मिलता रहेगा ठीक है दोस्तों ये तो होगा एक chapter हमने invest कर लिया, हमने build up कर लिया उसके बार हमने seed money निकाल लिया उसके बार हमने profit निकालना start कर दिया ये तो होगा अलग बार अब कुछ लोग होते हैं जो बिना सोचे किसी भी rap share में invest कर देते हैं तो अपना loss कर लेते हैं दोस्तों मैंने यहां पर कुछ tips भी दे कर रखे हैं ये tips में आपको बारी बारी बताता हूँ कि आपको तिन चीज़ों को अध्यान रखना होता है कि आपका loss ना हो ठीक है सबसे पहला जो tip है वो है start from first day आपको कोई भी rap share है आपको first day से join करना चाहिए ना कि उसको late join करना चाहिए अगर आप late join करेंगे तो definitely आप अपना loss कर लेंगे क्योंकि rap share site कैसे काम करती है मैं आपको बताता हूँ तो इसलिए शुरू में invest कीजिए और जल्दी से जल्दी अपने seed out कीजिए seed out करने के बाद जल्दी से जल्दी जारा से जादा profit लेना start कीजिए तो यही चीज का आपको ध्यान रखना है आपको first day से join करना है second tip है दोस्तो don't be greedy किसी भी rap share site में आपको greedy नहीं होना है कुछ लोग क्या करते हैं 100 dollar लगाते हैं और फिर उसको compounding करना शुरू कर देते हैं निकालते कुछ भी नहीं है compounding करते जाते हैं सोचते हैं कि मैंने 100 dollar लगाया है तो मैं कम से कम पहले अपने 1000 pack कर लूँ फिर उसके बाद मैं निकालना स्टार्ट करूँगा यह बिल्कुल गलत है दोस्तो अगर आप इस तरह से काम करेंगे इस तरह से greedy हो जाएंगे तो आप हमेशा अपना loss करेंगे आप कुछ भी नहीं निकाल पाएंगे क्योंकि rap share site कोई भी है मैं एक rap share site के बार में नहीं बोल रहा हूँ कोई भी rap share site है उसको हमेशा नहीं चलना है जितनी देर site पर traffic है जितनी देर site पर sales हो रही है उतनी देर site चलती रहेगी जब site का sales बंद हो गया कम हो गई जहां फिर site पर traffic कम हो गया तो site down जाने लगेगी उसके बार एक दिन जाके खतम हो जाएगी, scam हो जाएगी, बंद हो जाएगी ठीक है इसलिए जल्दी से जल्दी पहले अपना seed out कीजिए, उसके बार उसको compounding कीजिए risk free हो के काम कीजिए ठीक है दोस्तो seed out first आपने seed out पहले निकार लेना है उसके बार compounding करना है ठीक है दोस्तों जो fourth tip है यह सबसे important है कि अपना sponsor एक अच्छा चूज कीजिए अगर आपका sponsor अच्छा होगा आपको अच्छी guidance देगा helpful होगा तो आप कभी भी अपना loss नहीं करोगे क्योंकि हम लोग इस line में से profit कमा चुके हैं अब जो भी हमारा rev share sites में है वो total हमारा profit है जो हमने खुद से लगाया था वो हम कभका नकाल चुके हैं ठीक है तो आप अभी नए हो तो इसलिए आपको अच्छे sponsor की जरूरत होती है शुरूर में अगर आप अपनी मर्दी से कोई भी rev share join करोगे उसमें funds डालोगे बिना कुछ से समझे तो आप हमेशा अपना loss करते जाओगे तो एक दिन आप सोचोगे कि rev share में कुछ नहीं है rev share बेकार है इसको आप शोड़ दोगे जबकि ये बिल्कुल गलत है चुकि rev share sites में बहुत profit है दोस्तो अगर हमें इस चीज़ को कर रहे है को हमें profit हो रहा है हम तभी कर रहे है अगर हमें profit नहीं हो रहा होता तो हम इस line को कब के छोड़ चुके होते तो इसलिए आपको एक अपना अच्छा sponsor जरूर चोज़ करना चाहिए आप मेरे साथ नहीं जुड़ना चाहते हो आप किसी के साथ भी जुड़ सकते हो लेकिन ये ध्यान में रखिए कि आपका sponsor अच्छा होना चाहिए अगर उसको आपकी referral commission मिलती है तो बदले में वह आपको help करे आपके हर सवाल का जवाब उसके पास हो और आपको अच्छी तरह से guidance करे ठीक है अगला tip है be aware from commission junkies commission junkies कौन होते हैं commission junkies दोस्तों वो होते हैं जो आपको खराब program में भी join करवा देते हैं उनको सिर्फ अपनी referral commission से मतलब होता है आपका चाहे loss हो चाहे profit हो उससे उनको कोई मतलब नहीं होता है उन्होंने सिर्फ आपको प्रोग्राम का अपना referral link देना है आपको join करवाना है join करवाने के बाद वो आपको किसी message का reply तक नहीं करते हैं वो होते हैं commission junkies इनसे आपको बहुत aware रहना पड़ेगा दोस्तों कुछ commission junkies तो ऐसे होते हैं खराब program को promote करने लगते हैं admin से 50-100 dollar लेके खराब program को भी promote करने लगते हैं तो जो नए member होते हैं जिनको knowledge नहीं होती है वो join कर लेते हैं और बाद में उनका नुकसान हो जाता है ठीक है दोस्तों तो इस चीज़ से भी आपको बच्टे रहना है अगला जो tip है वो है forget cheap RCB यहां RCB हम किसे बोलते हैं RCB होती है referral commission back कुछ नए members ऐसे होते हैं जो referral commission back मांगते हैं तो referral commission back मांगता है बहुत ही cheap word लगता है क्योंकि अगर आपको इस लाइन में काम करना है तो अपनी सोच थोड़ी बड़ी रखनी होगी अगर कोई आपको RCB आफर करता है तो समझ लीजिए कि जहां तो उसके पास referral कम है यहां फिर वो commission जंकी है ठीक है वो आपको सिर्फ अपने program में join करवाना चाहता है आपको चाहे profit हो चाहे loss हो उसको कोई मतलब नहीं होगा वो आपको RCB तो दे देगा 10$ 20$ जो भी है वो RCB आपको दे देगा लेकिन उसके बाद आपका जो नुकसान होगा बाद में 200$ 400$ जो भी आपने लगाया होगा अगर वो program खराब हुआ तो last में जाकर आपको पश्टावा होता कि मेरा कोई अच्छा sponsor होता जो मुझे अच्छे से guide करता आप 10$ 20$ के पीछे अपना 400-500$ का नुक्शान करवा लेते हो तो इस चीज़ को भी आपने ध्यान में रखना है यहां तो आप RCB collect करते रही है यहां पर यहां से कुछ पैसा कमाईए दोनों में से एक ही काम होगा यहां तो आप RCB वाले sponsor को चूज कर लीजिए यहां पर किसी अच्छे sponsor को चूज कर लीजिए यह आपके ओपर डिपेंड करता है ठीक है दोस्तो उसके बाद आपको site जोने करने से पहले क्या क्या चीज़ें देखनी होती है sites पर सबसे पहले आपको देखना होता है कि site पर traffic कहता है traffic होता है दोस्तो जैसे मैं member हूँ आप member हैं किसी site पर 500 उस site का traffic कितना है 500 तो किसी site पर अगर 1000 member है तो इसका site का traffic है 1000 यह जतने भी member होते हैं यह traffic होता है तो जब आप site का traffic देखेंगे अगर किसी site पर 200 जब 500 member हैं तो उस पर आपने invest कर लिया तो आप definite लिया अपना loss कर लेंगे ठीक है, site पर traffic बहुत अच्छा होना चाहिए, तब ही आप site से कुछ कमा पाएंगे, site पर traffic अच्छा आ रहा है, तो समझे, site की sale भी अच्छी हो रही है, ठीक है, उसके बाद है, who are admin, admin कौन है, admin अच्छा है, trusted है, well known है, या फिर fake है, unknown है, ठीक है, ये चीज़ भी आपको देख को join करते हैं, कई बार तो ऐसा होता है कि, जो नए admin भी होते हैं इस line में, वो भी trusted होते हैं, उनकी site भी अच्छे दिसलती है, लेकिन 90% जो site है, वो scam हो जाती है, इसलिए आपको यहाँ पर बहुत ही ध्यान से काम करना होता है, तो इसलिए आपको sponsor की जरूरत होती है, जो आ होती ही अच्छा होगा, तो अपने experience के ऊपर वो site को चलाता है, अगर site कभी भी down भी जाने लगती है, तो अपने experience का इस्तमाल करके, site को दुबारा से track पर ले आता है, ठीक है दोस्तों, तो यह चीज़ भी आपको देखनी होती है, अगला जो tip है दोस्तों, यह promotion के लिए, क आप वो अपना referral गवा लेंगे, वो दुबारा आपके अंडर कभी भी join नहीं करेगा, ठीक है, इसलिए आप तब तक promote कीजिए, जब तक site का response अच्छा हो, ठीक है दोस्तों, तो मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश किया है, कि मैं आपको rapture के बारे में पूरी जानकारी देपाऊं, दोस्तों मीड करता हूं कि आपको मेरी सारी बातें समझ में आई होगी, आपको वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा, मेरा वीडियो लाइक करना ना भूलें, मेरा यूट्यूब चैनल सिब्सक्राइब करना ना भूलें, इस ट्यूटल में इतना ही, अगली ट आ91 में दोफर исाही बहुत ही यह बहुत ही आया होगी, आपको वीडियो लाइक करसी हो वीडियो बहुत ही आओ ग